So MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। NEET एग्जाम देने वालों के लिए डबल महत्वपूर्ण सूचना यहाँ पर रहने वाली है, जैसा कि ऑफिशियली आप देख पा रहे होंगे। पहला जो न्यूज है यहाँ पर नीट यूजी स्टेट काउंसलिंग और इसके माध्यम से आपको सीटों की नॉलेज यहाँ पर होगी। जी हाँ बिल्कुल, अगर आप भी फॉर्म भरना चाहते हो, एग्जाम देना चाहते हो, तो यहाँ पर ये जो न्यूज है काफ़ी सारी नॉलेज आपको देगी, जैसे कि सीटों के बारे में, जैसे कि आपके फीस स्ट्रक्चर के बारे में काफ़ी सारे विद्यार्थियों को पता नहीं होता, तो इस न्यूज़ के माध्यम से आप पता लगा सकते हो इसकी फीस के बारे में भी और सीटों के बारे में भी, यहाँ तक कि कट ऑफ के बारे में भी। तो चलिए यहाँ पर जो पहला न्यूज़ है वो यहाँ पर बताना चाहता है नीट यूजी स्टेट काउंसलिंग अंतिम चरण में, लेकिन जो निजी कॉलेज है, जन प्राइवेट जो कॉलेज है, बारह सौ चौरासी सीटें यहाँ पर खाली है। क्यों खाली है उसका कारण यहाँ पर दिया हुआ है। कितनी फीस होती है प्राइवेट में और गवर्नमेंट में कितनी फीस होती है वो भी नॉलेज आपको यहाँ पर मिलेगी। और इसी के साथ ही दूसरा जो महत्वपूर्ण न्यूज़ है यहाँ पर, एमबीबीएस कोर्स में एनएमसी ने किए बदलाव, वो भी यहाँ पर जारी हो चुका है। तो पहले हम सीटों का वितरण और काउंसलिंग का वो देख लेते हैं प्रोसेस, और प्राइवेट कॉलेज की सीटों के बारे में जान लेते हैं। जैसा कि आप सभी को पता होगा 2022 का जो काउंसलिंग है वो अंतिम चरण में है, फिर भी जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है वहाँ पर बारह सौ चौरासी सीटें खाली कैसे रह गई, ये जानना इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे निजी कॉलेज ड्रॉप करने के चार कारण। सबसे पहला है जो पेरेंट्स है, जो माता पिता है, वह महँगी फीस नहीं देना चाहते, क्योंकि आपको पता है जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज होते हैं वहाँ पर लाखों में फीस होती है। अब आप बोलेंगे सर कितनी होती है, तो यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे गवर्नमेंट और प्राइवेट का। तो इसके लिए आ जाओ यहाँ पर, ये देखिए भास्कर ने फीस स्ट्रक्चर की पड़ताल की तो सामने आया है कि जो सरकारी कॉलेज होते हैं वहाँ पर तो साठ से बासठ हज़ार हर साल का होता है। कितना? साठ हज़ार आप मान सकते हो, यानी कि यही होता है नॉर्मल पचास से साठ हज़ार, ठीक है, सालाना। जबकि जो प्राइवेट होते हैं उनका देख लो अट्ठारह से इक्कीस लाख सालाना खर्च होता है एमबीबीएस का। तो ये फर्क होता है गवर्नमेंट का और प्राइवेट का। इसीलिए तो मैं आपसे बार बार कहता हूँ कि हमारी तरह आप भी सिलेक्शन पा लो, पचास साठ हज़ार में आपकी एमबीबीएस हो जाएगी। अगर अच्छा कॉलेज मिल गया तो आपको ये भी नहीं देने पड़ेंगे, यानी कि पाँच से दस हज़ार में आपकी एमबीबीएस हो जाएगी अगर आपको टॉप लेवल का मिल गया तो। बट उसके लिए नीट की तैयारी आपको करनी होगी, नीट का एग्ज़ाम फाइट आपको करना होगा, ये तभी पॉसिबल हो पाएगा। अब आप बोलेंगे सर ये कैसे पॉसिबल होगा कि नीट का एग्ज़ाम हमसे क्लियर हो जाए, तो बहुत ही आसान है, बस आपको थोड़ी स्ट्रेटजी मालूम होना चाहिए, लॉजिक मालूम होना चाहिए, और जिस प्रकार हमने एंट्रेंस एग्ज़ाम क्रैक किया है आप भी कर सकते हो, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, बस थोड़ा सा रेगुलरिटी और कंसिस्टेंसी होनी चाहिए।
तो हमने कोर्स भी लॉन्च कर रहा है आप यहाँ पर आपने देखा होगा जो आपके लिए इतना सारा किया हमने सिक्स नाइन नाइन वाला कोर्स, वो भी आप देख सकते हो और वो कैसे आप बाय कर सकते हो वो भी हम आपको बताएंगे। इसी के साथ आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो निजी कॉलेज है उसमें ये चार कारण हैं नहीं जानने के। महंगी फीस, कोविड के बाद यहाँ पर विकल्प मौजूद ना होना, ठीक है, और नीट क्वालिफाई करने के बाद देश में निजी कॉलेज में दाखिला लेने की बजाय विदेश में एमबीबीएस करना, यानी कि विदेश में सस्ता पड़ता है ना, तो ये भी कारण हो, हो सकता है, ठीक है। तो ये कुछ कारण है यहाँ पर, बट सबसे बेस्ट यही रहता है आपके लिए गवर्नमेंट। अगर आपकी पारिवारिक स्थिति सिचुएशन ठीक नहीं है तो आप नीट की तैयारी करो, नीट का एग्ज़ाम क्लियर करो, सरकारी मेडिकल कॉलेज पाओ हमारी तरह। बहुत ही आसान है, गूगल प्ले स्टोर पर आना है, यहाँ पर MKS ACADEMY APP आपको लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, वहाँ से भी आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो। बाकी यहाँ पर पूरा बायोडाटा है इसका, क्या क्या मिलेगा यहाँ पर, LIVE CLASS, recorded class, notes, TEST SERIES, और ये अगर आप कोचिंग लेना चाहते हो ऑनलाइन तो ये व्हाट्सअप नंबर। अगर आप फ्री में यूट्यूब पर प्रैक्टिस क्वेश्चन करना चाहते हो तो यूट्यूब पर आ जाओ, यहाँ पर सर्च करो JK LOAN JOB, ये यूट्यूब चैनल है, यहाँ से आप प्रैक्टिस क्वेश्चन रोजाना फ्री में कर सकते हो, रोजाना नॉन स्टॉप यहाँ पर आपको मिलते रहेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन पर प्रेस कर लेना। नाम है JK LOAN JOB, देख लो आप पूरी तरीके से इसको, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है।